जब आज पूरी दुनिया एक संकट की घड़ी से गुजर रही है, योग मानव जाति के लिए एक वरदान साबित हुआ है। योग से रोग का निदान, समस्याओं का समाधान, आत्मबल की वृद्धि होता हुआ हम देख रहे हैं। मन प्रफुल्लित रहती है, बुद्धि तीक्ष्ण हो जाता है। किसको नहीं करना है योग, सबको करना है। मगर कभी आलस्य हमको पकड़ लेता है, कभी हम समय का बहाना लेकर के कह देते हैं कि अरे हमारे पास समय नहीं है। जितना भी समय आप दे सकते हैं उतना ही लाभ आपको मिलेगा। इसलिए अवश्य योग करें, प्राणायाम करें, थोड़ी देर बैठ के ध्यान करें। ध्यान और प्राणायाम के बगैर सिर्फ योग व्यायाम बन के रह जाता है। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, जब ये आठों अंगों को हम जीवन में उतारते हैं, जीवन में एक मूलभूत परिवर्तन हमको नजर आता है। वो क्या? कमजोरी से, बलहीनता से बल के ओर, दुख से प्रसन्नता के ओर, निरोगता के ओर हम चल पड़ते हैं। चलिए सबको प्रेरणा दीजिए, एक एक व्यक्ति योग करे। ऐसा नहीं है इस करने के लिए विशेष सिद्धांतों को आपको मानना है। आप किसी भी मत संप्रदाय के अनुयायी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर योग आपके लिए वरदान साबित होएगा। जब हम संकट की घड़ी से गुजरते हैं, सकारात्मकता की आवश्यकता है और वो सकारात्मकता से ही बल मिलता है और सकारात्मकता हमें प्राप्त होगी योग करने से, ध्यान करने से, प्राणायाम करने से। जब पूरी दुनिया आज एक संकट की घड़ी से गुजर रही है, योग मानव जाति के लिए एक वरदान साबित हुआ है। दुनिया के लिए भारत का अनमोल देन साबित हुआ है। हमारे देश में आबाल वृद्ध पर्यंत सभी लोग योग करना आवश्यक है। योग करने से हम न केवल अपनी सकारात्मकता को बढ़ाते हैं, मगर हम चारों ओर एक ऐसा सकारात्मक वातावरण निर्माण करने में सफल हो जाएंगे। आज ये बहुत आवश्यक है। जब लोग पीड़ा से, दर्द से, दुख से गुजर रहे होते हैं, उनके भीतर आत्मविश्वास, हिम्मत जगाना आवश्यक है। योग से ये अवश्य संभव हुआ है। इसलिए जहाँ कहीं भी कोई नकारात्मक मानसिकता से गुजर रहे हों, उनको बोलिए बैठ को योग करो। और जो सकारात्मक है, उत्साही है, उनको भी योग करना चाहिए ताकि वो उस उत्साह को बनाए रख सके। चलिए इस साल हम योग दिवस ऐसा मनाते हैं, अपने परिवार के साथ, अपने में, और सोशल डिस्टेंसिंग आदि सभी कानून को पालन करते हुए जीवन को एक उत्सव मनाते हैं। जय हिंद।